हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel PREPARATION Of VISUAL ART में, जहां हम बात कर रहे थे बौद्धकालीन और मध्यकालीन चित्रित गुफाओं के बारे में। इन गुफाओं की संख्या, इन गुफाओं की खोजकर्ता, इन गुफाओं की स्थिति के बारे में हम इन वीडियो में जो है याद कर रहे थे। ठीक है, तो इस इस पर जो है मैं दो वीडियो ऑलमोस्ट बना चुकी हूँ। पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड में मैं जोगीमारा और अजंता के बारे में बता चुकी हूँ और सेकंड पार्ट में मैं बाघ, बदामी और सिगिरिया के बारे में मैं बता चुकी हूँ। ठीक है, पार्ट फर्स्ट में जोगीमारा और अजंता और सेकंड पार्ट में बाघ, बदामी और सिगिरिया। और ये पार्ट थर्ड है, तो इसमें जो है एलिफेंटा और एलोरा गुफाओं के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ। ठीक है, लेकिन उससे पहले वही हमेशा वाली बात कि अभी भी अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और रेड बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हम एलिफेंटा गुफाओं से। तो सबसे पहले तो हम देखें एलिफेंटा गुफाओं की स्थिति जान लेते हैं कि मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से छः मील दूर यानी दस किलोमीटर दूर एक टापू पर स्थित है। ठीक है, ये जो है एक टापू पर स्थित हैं एलिफेंटा गुफाएं। ठीक है, अगर वो मील में पूछ रहे हैं क्वेश्चन में कि कितने मील दूर है तो छः मील दूर, और किलोमीटर में पूछ रहे हैं तो दस किलोमीटर, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और है कहाँ पर ये? ये मुंबई से दस किलोमीटर दूर। ठीक है, मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से दस किलोमीटर दूर है ये है। और कौन सा राज्य आ जाता है यहाँ पर? महाराष्ट्र राज्य। अगर वो राज्य पूछ लेते हैं कि एलिफेंटा गुफाएं किस राज्य में है तो महाराष्ट्र राज्य में या महाराष्ट्र प्रांत में ये गुफाएं आती हैं। ठीक है, अब इनका जो असली नाम है, ठीक है, एलिफेंटा जो गुफाएं हैं इनको एलिफेंटा नाम जो दिया गया था वो पुर्तगालियों ने दिया था। इन गुफाओं को जो है एंटर करने से पहले, इन गुफाओं में एंटर करने से पहले पुर्तगालियों ने बाहर ही एक एलिफेंट देखा, रॉक कट एलिफेंट देखा, और उसी वजह से जो है इन गुफाओं को उन्होंने एलिफेंट नाम दिया। ठीक है, अब एलिफेंट से धीरे धीरे वो एलिफेंटा कर दिया गया। ठीक है, तो इन गुफाओं को एलिफेंटा नाम किसने दिया है ये याद रखना है। इन ये नाम दिया है पुर्तगालियों ने। और इनका जो असली नाम था, इन गुफाओं का असली नाम क्या था, वो था धारापुरी। ठीक है, तो एलिफेंटा गुफाओं का जो असली नाम है वो धारापुरी है और एलिफेंटा नाम दिया था इन्हें पुर्तगालियों ने। आगे हम बात करते हैं कि एलिफेंटा का एलिफेंट कहाँ पर संग्रहित है, तो मुंबई के विक्टोरिया गार्डन के प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम के बाहर जो है एलिफेंटा का एलिफेंट संग्रहित है। ठीक है, अंदर नहीं आ सकता इसलिए वो बाहर ही संग्रहित है। मुंबई के विक्टोरिया गार्डन संग्रहालय, विक्टोरिया गार्डन के प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम के बाहर। आगे बात करते हैं इन गुफाओं का जो समय है वो क्या है। इन गुफाओं का समय है आठवीं शताब्दी। गुफाएं बनी थी आठवीं शताब्दी में। और कौन से राजाओं का शासनकाल था, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, तो राष्ट्रकूट का शासनकाल था। ठीक है, राष्ट्रकूट राजाओं का शासनकाल था। पूछ लेते हैं कि एलिफेंटा की गुफाएं किन के शासनकाल में बनी, किन राजाओं के शासनकाल में बनी, तो राष्ट्रकूट के शासनकाल में ये एलिफेंटा गुफाएं बनी थी। और किस भगवान को समर्पित है, ये भगवान शिव को समर्पित है। ठीक है, आप लोगों ने त्रिमूर्ति जरूर देखी होगी, उससे पता चल जाता है कि भगवान शिव को समर्पित है। बाकी अधिकतर मूर्तियां जो है भगवान शिव से ही संबंधित इसमें बनी हुई है, क्योंकि जो एलिफेंटा गुफाएं हैं ये मूर्ति कला के लिए प्रसिद्ध हैं।
एलिफेंटा ये भी पूछ लेते हैं कि किस लिए प्रसिद्ध है और ऑप्शन में आपका त्रिमूर्ति नहीं होता तो होता है मूर्तिकला। तो ये जो है एलिफेंटा गुफाएँ मूर्तिकला के लिए प्रसिद्ध है। जैसे इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है कि किस लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन में वास्तुकला, चित्रकला, मूर्तिकला, उपयुक्त सभी या नन ऑफ़ दिस होता है तो वहाँ आपका मूर्तिकला आ जाएगा। ठीक है, अब आगे बात करते हैं इन गुफाओं की। यहाँ कितनी गुफाएँ हैं? तो यहाँ पर जो है कुल सात गुफाएँ हैं। ठीक है, सात गुफाएँ हैं एलिफेंटा में। ठीक है, अब इन गुफाओं के नामों की बात करें तो पहली गुफा का नाम है ग्रेट गुफा। पहली गुफा का क्या नाम है? ग्रेट गुफा। ठीक है, और दूसरी से लेकर पांचवी तक की गुफाओं का नाम जो है वो है कैनन हिल। ठीक है, दूसरी से पांचवी तक की गुफाओं का नाम क्या है? तो दूसरी से पांचवी तक गुफाओं का नाम है कैनन हिल। और उसके बाद छठी गुफा का नाम है सीताबाई। क्या नाम है छठी गुफा का? सीताबाई। और सातवीं गुफा का नाम है स्तूप हिल्स। ठीक है, सातवीं गुफा का जो नाम है वो है स्तूप हिल्स। तो ये इन गुफाओं के नाम है एलिफेंटा की इन सात गुफाओं के नाम। ठीक है, अब ये गुफाएँ किस आकार में बनी हुई है? ये गुफाएँ जो है 130 फीट वर्गाकार में बनी हुई है। ठीक है, 130 फीट, 130 फीट, 130 फीट, 130 फीट। ठीक है, 130 फीट्स जो है वर्गाकार में ये बनी हुई है, स्क्वायर फीट में ये गुफाएँ बनी हुई हैं। किस लिए प्रसिद्ध है? मूर्ति कला के लिए प्रसिद्ध है ये। अब वो कौन सी मूर्ति जिसके लिए प्रसिद्ध है? तो वो है त्रिमूर्ति। ठीक है, त्रिमूर्ति के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है ये एलिफेंटा गुफाएँ। इस त्रिमूर्ति की जो में जो है तीन सर हैं, तीन मुख आकृतियाँ इसमें दिखाई गई हैं। ठीक है, रीता प्रताप के अनुसार ये तीनों मुख आकृति जो है ब्रह्मा, विष्णु और महेश की है, लेकिन कोई विद्वानों ने जो है ये तीनों मुख आकृतियाँ भगवान शिव की ही बताई हैं। और कुछ ने जब शुरुआत में इन्हें देखा गया था तो शुरुआत में इन्हें भगवान बुद्ध की मूर्तियाँ बताया गया था। ठीक है, तो ये त्रिमूर्ति हैं, भगवान शिव, ब्रह्मा, विष्णु और महेश की मूर्ति ये बताई जाती है। ठीक है, इस गुफा के अब इस मूर्ति की माप की बात करें तो इस मूर्ति की जो माप है ये 18 फीट लंबी है। ठीक है, 18 फीट लंबी है और 24 फीट चौड़ी है। ठीक है, 24 फीट जो है ये चौड़ी है। ठीक है, 18 फीट लंबी है तो 24 फीट चौड़ी है। ठीक है, उसके बाद इसके प्रत्येक सर की जो ऊंचाई है वो कितनी, इसके बाद इसके जो प्रत्येक सर की जो ऊंचाई है वो है आपकी छः फीट। ठीक है, छः फीट जो है प्रत्येक सर की ऊंचाई है। त्रिमूर्ति के प्रत्येक सर की जो ऊंचाई है वो है छः फीट। ठीक है, इसके बाद मैं बात करती हूँ, एक सेकेंड, तो प्रत्येक सर की जो ऊंचाई है वो छः फीट है। तो आपका जो एलिफेंटा है वो यहीं पर ख़त्म हो जाता है। आगे हम बात करते हैं एलोरा गुफाओं की। लेकिन अगर आपको ये समझ आ गया हो अच्छे से, एलिफेंटा केव्स अच्छे से समझ आ रहा हो तो वीडियो को यहीं पर लाइक कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं एलिफेंटा एलोरा केव्स के बारे में। तो एलोरा केव जो है ये एक तो मुझसे यहाँ स्टार्टिंग में मिस्टेक हो गई है कि यहाँ मैंने महाराष्ट्र को ज़िला बता दिया है। ठीक है, तो ये जो है एलिफेंटा के एलोरा केव्स जो है वो महाराष्ट्र राज्य में है। कौन से प्रांत में है? महाराष्ट्र प्रांत में। ठीक है, महाराष्ट्र राज्य में है ये एलोरा केव्स।
ठीक है, महाराष्ट्र राज्य है और जिला कौन सा है? जिला है औरंगाबाद। ठीक है, महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले से उनतीस किलोमीटर दूर, ठीक है, औरंगाबाद जिले में ही आ जाती है, लेकिन मेन औरंगाबाद जो हो जाता है उससे उनतीस किलोमीटर दूर ये एलोरा की गुफाएँ हैं। ठीक है, तो एलोरा की जो औरंगाबाद से दूरी है वो उनतीस किलोमीटर दूर है। उसके बाद अजंता से दूरी की बात करें तो 135 किलोमीटर दूर, ठीक है, 135 किलोमीटर दूर है ये अजंता से। ये भी याद रखने वाला पॉइंट है कि अजंता से कितनी दूरी है एलोरा की, 135, 135 किलोमीटर। ठीक है, अब बात करते हैं इनके प्राचीन नाम की। एलोरा गुफाओं के प्राचीन नाम की बात करें तो एलापुर अंचल इनका प्राचीन नाम है। एलापुर अंचल इनका प्राचीन नाम है। इसके अलावा वेरुल नाम से जो गुफाएं जानी जाती हैं वो भी एलोरा की ही गुफाएं हैं। वेरुल नाम से भी जो गुफाएं जानी जाती हैं वो भी एलोरा ही गुफाएं हैं। अगर बाई चांस इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है कि एलोरा का प्राचीन नाम क्या है और उसमें आपका एलापुर भी दिया हुआ है, वेरुल भी दिया हुआ है, एलो, एलापुर अंचल भी दिया हुआ है, तो आपको एलापुर अंचल पर टिक करना है। ठीक है, क्योंकि ये जो है प्राचीन नाम है एलापुर अंचल। ठीक है, इसके अलावा वेरुल भी आपको ध्यान रखना है कि वेरुल किन गुफाओं को बोलते हैं, तो एलोरा गुफाओं को। अब ये जो गुफाएं बनी थी तो ये किन शासकों के समय में बनी थी, तो ये भी राष्ट्रकूटों के समय में ही पहाड़ियों को काटकर इन गुफा मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। एलोरा के जो गुफा मंदिर है इनका निर्माण भी जो है राष्ट्रकूट शासनों ने ही पहाड़ों को काटकर करवाया था। ठीक है, अब ये जो एलोरा की जो गुफाएं हैं ये किस लिए प्रसिद्ध हैं? पहले ये तो बात करें तो सबसे पहले ये अपने वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध हैं। ठीक है, अपने आर्किटेक्चर्स के लिए प्रसिद्ध हैं और उसमें भी जो है आर्किटेक्चर में कैलाश मंदिर इनका सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। और बात करें कि ये कैलाश मंदिर बनवाया किसने था, तो ये कैलाश मंदिर जो था कृष्ण प्रथम ने। ठीक है, कृष्ण प्रथम ने ये कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। कृष्ण प्रथम का टाइम क्या था, तो सात सौ छप्पन से सात सौ बहत्तर ईस्वी। ठीक है, सात सौ छप्पन से सात सौ बहत्तर ईस्वी जो था कैलाश मंदिर का समय था। ठीक है, seven fifty six to seven seventy two A D Kailash मंदिर के निर्माण का समय। आगे बात करते हैं यहाँ एलोरा की गुफाओं की संख्याओं की, तो यहाँ जो है चौंतीस गुफाएं हैं। ठीक है, एलोरा में कुल चौंतीस गुफाएं हैं। ठीक है, इससे पहले वाली वीडियो में मैं बता चुकी हूँ, अजंता के बारे में बता चुकी हूँ, बाघ की बात भी बता चुकी हूँ और बदामी भी बता चुकी हूँ। इन सभी गुफाओं को मैं बता चुकी हूँ, लेकिन मैं यहीं पर आपसे एक क्वेश्चन करने वाली हूँ, आपको उसमें बताना है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि बाघ में कितनी गुफाएं हैं। ठीक है, बाघ में कितनी गुफाएं हैं, तो ये आपको कमेंट में बताना है। आगे मैं बात करती हूँ एलोरा गुफाओं की, तो एलोरा गुफा में जो है टोटल चौंतीस गुफाएं हैं।
ठीक है, चौंतीस गुफाओं में जो है, अब यहाँ देखिए, यहाँ बहुत ध्यान से सुनना है आपको, जो एक से बारह तक की जो बारह गुफाएँ हैं, ठीक है, एक से बारह तक की ये बारह गुफाएँ हैं और ये बारह की बारह गुफाएँ जो हैं बौद्ध धर्म से संबंधित है। ठीक है, ये बारह गुफाएँ जो हैं बौद्ध धर्म से संबंधित है। इनका निर्माण काल क्या है? इनका निर्माण काल है तीन सौ पचास से सात सौ ईस्वी। ठीक है, तीन सौ पचास से सात सौ ईस्वी जो है इन बौद्ध गुफाओं का निर्माण काल है और जो कि दक्षिणमुखी है, इन गुफाओं का जो मुख है वो दक्षिण की तरफ बना हुआ है। ठीक है, दूसरी उसकी बात करें, तेरह से उनतीस तक की बात करें, थर्टीन टू ट्वेंटी नाइन तक की गुफाओं की बात करें तो ये सत्रह गुफाएँ हैं। ये सत्रह गुफाएँ हैं जो ब्राह्मण धर्म से संबंधित है। ठीक है, तेरह से उनतीस नंबर तक की ये सत्रह गुफाएँ ब्राह्मण धर्म से संबंधित है या हिंदू धर्म से संबंधित है। ठीक है, कहीं ब्राह्मण नहीं लिखा होता ऑप्शन में तो हिंदू धर्म होता है, तो आपको ये चीज़ें भी ध्यान रखनी है। ठीक है, ब्राह्मण या हिंदू धर्म से संबंधित है ये तेरह सत्रह गुफाएँ, तेरह से उनतीस तक की ये सत्रह गुफाएँ। अब इनका जो निर्माण काल है वो सात सौ से नौ सौ बहत्तर ईस्वी तक का माना जाता है। इन ब्राह्मण धर्म की गुफाओं का जो निर्माण काल है वो सात सौ से नौ सौ बहत्तर ईस्वी तक के बीच में माना जाता है। और ये गुफाएँ जो है, ब्राह्मण गुफाएँ जो है, ये मध्य में निर्मित है, एलोरा के बिल्कुल मध्य में निर्मित है। उसके बाद बात करें जैन धर्म की गुफाओं की, जैन गुफाओं की, तो तीस से चौंतीस तक की, ठीक है, तीस से चौंतीस तक ये पांच गुफाएं हैं जो कि जैन धर्म से संबंधित है। ठीक है, तीस से चौंतीस तक की ये पांच गुफाएं, तीस से चौंतीस तक की जो गुफाएं हैं ये पांच गुफाएं जैन धर्म से संबंधित है। ठीक है, और ये जो बनी है नवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में बनी हुई हैं। जो जैन गुफाएं हैं नवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में बनी हुई हैं। इन सभी जैन गुफाओं का जो मुख है वो उत्तर की तरफ है। ठीक है, ये गुफाएं जो है उत्तरमुखी हैं। अब इन गुफाओं के नाम की बात करते हैं तो सबसे पहले बौद्ध गुफाओं की ही बात करते हैं। ये जो बौद्ध गुफाएं हैं एक से बारह तक की ये बारह बौद्ध गुफाएं, जिनमें एक दो तीन चार पाँच का जो है कोई नाम नहीं है। इसके अलावा छठी गुफा का नाम है अवलोकितेश्वर। ठीक है, छठी गुफा का नाम जो है अवलोकितेश्वर, और सात आठ नौ का भी कोई नाम नहीं मिला। और दसवीं गुफा का नाम है सुतार झोपड़ी। ठीक है, छठी गुफा का नाम अवलोकितेश्वर और दसवीं गुफा का नाम है सुतार झोपड़ी। उसके अलावा जो ग्यारहवीं गुफा है उसका नाम है तीन ताल। ठीक है, ग्यारहवीं गुफा का क्या नाम है? तीन ताल। और बारहवीं गुफा का नाम तीन थाल, यहाँ गलती से ताल ही हो गया, तीन थाल। ठीक है, बारहवीं गुफा का नाम है तीन थाल। ठीक है, आगे इसमें बात करते हैं, ये जो थी बौद्ध गुफाएं थी, बारह गुफाएं, छठी अवलोकितेश्वर, दसवीं सुतार झोपड़ी, तीसरी तीन ताल और बारहवीं जो थी तीन थाल। ठीक है, छठी गुफा अवलोकितेश्वर है, ये ध्यान रखना, क्योंकि अवलोकितेश्वर से जो है पहली गुफा भी कभी-कभी याद आ जाती है, क्योंकि अजंता की जो है पहली गुफा में जो चित्र है अवलोकितेश्वर का, ठीक है, उससे जो है पहली गुफा भी याद आ जाती है।
कि अवलोकितेश्वर का जो चित्र है वो अजंता की पहली गुफा में है, लेकिन यहाँ जो है एलोरा में छठी गुफा का नाम अवलोकितेश्वर है। आगे बात करते हैं ब्राह्मण या हिंदू धर्म से संबंधित गुफाओं की। यहाँ जो है तेरहवीं गुफा का नाम नहीं है, चौदहवीं गुफा का, फोर्टीन केव का जो नाम है वो है रावण की खाई। ठीक है, चौदहवीं गुफा का नाम है रावण की खाई, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। पंद्रहवीं गुफा का नाम है दशावतार, यह भगवान विष्णु की प्रतिमा प्राप्त हुई थी। ठीक है, दशावतार। और सोलहवीं गुफा का जो नाम है वो है कैलाश मंदिर, मोस्ट इम्पॉर्टेंट कैलाश मंदिर जो है वो सोलहवीं गुफा का नाम है। ये जो प्रसिद्ध हैं एलोरा की जो गुफाएं हैं वास्तुकला के लिए तो प्रसिद्ध हैं ही, और इसके अलावा जो प्रसिद्ध हैं ये कैलाश मंदिर के लिए ही प्रसिद्ध है। ठीक है, तो जो सोलहवीं गुफा का नाम है वो है कैलाश मंदिर। उसके बाद सत्रह अट्ठारह का नाम नहीं और उन्नीसवीं गुफा का नाम जो है सप्तमातृका, यहाँ से जो है सप्तमातृका की मूर्ति प्राप्त होती है तो इसलिए इसका नाम सप्तमातृका है। ठीक है, गुफा संख्या बीस का नाम नहीं और इक्कीसवीं गुफा का क्या नाम है? रामेश्वर। इक्कीसवीं गुफा का नाम है रामेश्वर। इसके अलावा बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस इन गुफाओं का नाम भी नहीं है और उनतीसवीं गुफा का नाम है तो सीता हरणी। ठीक है, सीता हरणी। चौदहवीं गुफा रावण की खाई, पंद्रहवीं गुफा दशावतार, सोलहवीं गुफा कैलाश मंदिर, उन्नीसवीं गुफा सप्तमातृका, इक्कीसवीं गुफा रामेश्वर और उनतीसवीं गुफा जो है सीता हरणी। ठीक है, आगे बात करते हैं हम जैन गुफाओं के बारे में। तो तीस नंबर की जो गुफा है, ठीक है, थर्टी जो केव है उसका नाम है छोटा कैलाश। ठीक है, जो दूसरी गुफा है, जो कैलाश, जो सोलहवीं गुफा है जिसे हम कैलाश मंदिर बोलते हैं, कैलाश गुफा बोलते हैं, तो कैलाश मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है, तो बड़ा कैलाश भी उसको कहा जाता है। ठीक है, छोटा कैलाश अगर जैन गुफा है तो बड़ा कैलाश जो है सोलहवीं गुफा को भी कहा जाता है। ठीक है, तो तीस नंबर की जो गुफा है उसका नाम है छोटा कैलाश, इकतीस नंबर का कोई नाम नहीं मिला। और बत्तीस नंबर की जो गुफा है इंद्र सभा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लेते हैं कि इंद्र सभा एलोरा की कितने नंबर की गुफा को कहा जाता है, तो ये बत्तीसवीं गुफा है, कौन से धर्म से संबंधित है, तो जैन धर्म से संबंधित। ठीक है, और तैंतीसवीं गुफा की बात करें तो तैंतीसवीं गुफा जगन्नाथ गुफा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तैंतीसवीं गुफा जगन्नाथ गुफा और धर्म जैन। ठीक है, चौंतीसवीं गुफा का नाम नहीं मिला, तैंतीसवीं का नाम जगन्नाथ सभा है और बत्तीस का नाम है इंद्र सभा और तीस का नाम है छोटा कैलाश। तो ये तीनों धर्मों की जो गुफाएं हैं हमें यहाँ देखने को मिलती हैं। ठीक है, तीनों धर्मों की जो गुफाएं हैं हमें एलोरा में देखने को मिलती है। इसी वजह से जो है एलोरा की गुफाओं को धर्मों की त्रिवेणी भी कहा गया है। ये भी क्वेश्चन बनता है कि किन गुफाओं को धर्मों की त्रिवेणी कहा गया है, तो एलोरा की गुफाओं को जो है धर्मों की त्रिवेणी कहा गया है। और ये किस लिए प्रसिद्ध है?
कैलाश मंदिर के लिए, ठीक है। ओबियसली ये अपने वास्तुकला के लिए तो प्रसिद्ध है ही है, ये कैलाश मंदिर के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो दोस्तों अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ जो प्रश्न मैंने बीच में किया था उसका उत्तर आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, और ये वीडियो कैसी लगी इसको भी आप बता सकते हैं, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। And thank you for watching.